Welcome to PM Paathshaala guys आज हम बात करने वाले हैं goldy brar, जो कि एक मेंबर रहा चुका है लॉरेंस बिश्नोई गैंग का। देखो, goldy brar जो है उसको माना जा रहा है कि ये गैंगस्टर है, मास्टरमाइंड रहा चुका है murder of Punjabi singer Sidhu Moosewala का। उसको डिक्लेयर करा गया है डेजिग्नेटेड terrorist के रूप में under the unlawful act activities prevention act uapa act के तहत। अल्टीमेटली terrorist कौन है? देखो, यूएपीए में ना कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है टेरर शब्द को या terrorist शब्द को, ठीक है। सिर्फ terrorist एक्ट को बताया गया है, डिफाइन करा गया है। कोई भी ऐसा एक्ट जो आपकी इस इंटेंशन को दिखा रहा हो कि आप थ्रेटन करना चाहते हो यूनिटी को, इंटीग्रिटी को, सिक्योरिटी को, इकोनॉमिक सिक्योरिटी को, किसी कंट्री की सोवरेनिटी को, और आपकी बड़ी मेल इंटेंशन है, आप किसी सेक्शन ऑफ लोगों को इंडिया में चाहे किसी फॉरेन कंट्री में अल्टीमेटली एक मेल इंटेंशन या थ्रेटन करने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। अब ये समझने की ज़रूरत है कि how are individuals declare terrorist, यानी किसी शख्स को ये कैसे माना जाए कि ये terrorist है। तो देखो, इस पे भी ना इन जनरल हम क्या मानते हैं कि जो लीगल प्रिजम्पशन यही होती है ना कि भाई अगर कोई इंडिविजुअल तब तक इनोसेंट है जब तक वो गिल्टी नहीं पाया जाता। लेकिन टेरर के केस में क्या होता है कि अगर कोई कन्विक्ट कोई इंडिविजुअल पाया जा रहा है टेरर के केस में, तो उसको लीगली हम नाम दे देते हैं कि भैया terrorist है, ठीक है। इसका कोई स्टैंडर्ड ऑफ प्रूफ ये सब क्या होता है ये सब क्लैरिफाई दो हज़ार नौ उन्नीस की एक अमेंडमेंट थी उसमें नहीं करा गया था, ठीक है। अब नेक्स्ट सवाल है कि what happens when an individual is declared a terrorist, कि तब क्या कहा जाए जब इंडिविजुअल terrorist डिक्लेयर कर दिया जाए उसके बाद क्या होता है। तो मान लो डेजिग्नेशन किसी इंडिविजुअल को ग्लोबल terrorist की मिल गई, ठीक है, तो उसने किसने दिया डेजिग्नेशन? यूनाइटेड नेशंस ने दिया, और उसके बाद ही उसके पास सैंक्शन लगने शुरू हो जाते हैं, उसके ट्रैवल बैन कर दिए जाते हैं, उसके सारे के सारे असेट्स को फ्रीज कर लिया जाता है, उसको प्रोक्योरिंग आर्म्स के अगेंस्ट एम्बार्गो किया जाता है। 2019 की जो अमेंडमेंट थी उसमें कोई भी ऐसा डिटेल प्रोवाइड नहीं की गई थी, लेकिन फिर अमेंडमेंट आई, सेंटर्स ने रिमूव करा। मान लो किसी का नेम रिमूव करना हो from the schedule when individual makes an application, अगर एप्लीकेशन कोई फाइल करता है इंडिविजुअल कि भाई उसको डिक्लेयर किया गया terrorist और रिजेक्ट कराना चाहता है by the government, they have the right to seek the review within month, उसको करवा कर सकता है। अच्छा, एक अमेंडमेंट ये भी है कि central government क्या करती है, रिव्यू कमेटी बिठाती है जिसमें एक चेयरपर्सन बैठता है। चेयरपर्सन कौन होता है? या तो रिटायर्ड या सिटिंग जज हो हाई कोर्ट का, तीन दूसरे मेंबर्स बैठते हैं। रिव्यू कमेटी पूरी एम्पावर होती है कि वो गवर्नमेंट को ऑर्डर देती है to delete the name of the individual from the schedule list, that is कि उसमें जहाँ पे उसका नाम terrorist लिखा हुआ है। अगर पाया जाता है कि जो if it considers कि ऑर्डर अगर कोई भी फ्लॉ है, तो अगर इवन वो चाहे तो इंडिविजुअल अपने मूव कर सकता है, किसी कोर्ट में चैलेंज कर सकता है गवर्नमेंट के ऑर्डर पर, ये सब कुछ किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें की जाती हैं कब? जब इंडिविजुअल के पास ये नाम आ जाए उसका कि ये डेजिग्नेटेड किया गया है terrorist की लिस्ट में, डिक्लेयर करा गया है, ठीक है गाइस। तो this is, thank you so much for listening, have a nice day too.